हेलो दोस्तों, कैसे हैं सभी लोग? आशा करता हूँ सब लोग अच्छे होंगे। आज हम लोग नया एक्सरसाइज स्टार्ट करेंगे। ये एक्सरसाइज आपका फोर आई, ठीक है। ये जो हमारा वीडियो हो रहा है ये आपका Quadratic Equation का है। cbseterm2 में ये बहुत ही वेटेज रखेगा। तो इसमें हम लोग जो बेसिकली क्वेश्चन करेंगे वो आपका ट्रायंगल से रिलेटेड क्वेश्चन होगा, ठीक है। राइट एंगल ट्रायंगल से रिलेटेड क्वेश्चन होगा, जिसमें hypotenuse, परपेंडिकुलर, बेस में कुछ ना कुछ आपको कन्फ्यूजन वाला कुछ क्वेश्चन डाल देता है। जैसे देखिए इस क्वेश्चन में क्या क्या रखा है कि the hypotenuse of a right angle triangle is 50 centimetre. That means अगर आपने एक राइट एंगल ट्रायंगल को ड्रॉ कर लिया, यहाँ पे ये रहा आपका right angle triangle, triangle A B और ये सी रहा, ठीक है, ट्रायंगल ए बी सी रहा। ये आपका 90 डिग्री रहा, ये आपका hypotenuse हो जाएगा, एक को आप मान लो परपेंडिकुलर और सेकेंड वन को बेस। तो यहाँ पे देख रखे हैं हम लोग सोल्यूशन का, देखते हैं कि आपको क्या क्या गिवन है। आपको यहाँ पे गिवन है राइट एंगल ट्रायंगल, ठीक ना। Hypotenuse आपको गिवन ही है तो hypotenuse लिख लीजिए गिवन डेट, ठीक है। Hypotenuse ये जो आपको गिवन है राइट एंगल ट्रायंगल 50 सेंटीमीटर दे रखा है, तो ये रहा आपका 50 सेंटीमीटर। एक आपका बेस होगा एंड एक आपका परपेंडिकुलर होगा। अगर बेस को मानते हो आप एक सेंटीमीटर तो आपको परपेंडिकुलर क्या मानना पड़ेगा, आप देख रहे हो यहाँ पे आगे लिखा हुआ है and the longer side of the other two side, यानी कि दो साइड जो बचते हैं इनमें से एक क्या है दूसरे से 10 सेंटीमीटर क्या है छोटा है। तो एक को अगर मानते हो एक्स तो दूसरे को ऑब्वियसली बात है एक्स प्लस टेन मानना पड़ेगा, ताकि इससे क्या हो 10 सेंटीमीटर ये छोटा हो जाए। और यहाँ पर भी सेंटीमीटर लगा लीजिए, तो ये हो जाएगा आपका एक सेंटीमीटर, ये हो जाएगा आपका 50 सेंटीमीटर और ये हो जाएगा आपका परपेंडिकुलर एक्स प्लस टेन सेंटीमीटर, ठीक है। समझ गए इतना बात। अब चलिए, अगर इतना सब चीज़ आपको गिवन है तो आप पाइथागोरस थ्योरम लगा सकते हैं, है ना, according to Pythagoras theorem. Pythagoras theorem के अकॉर्डिंग आपको पता है कि परपेंडिकुलर का स्क्वायर प्लस में बेस का स्क्वायर इक्वल टू होता है आपका hypotenuse का स्क्वायर के बराबर। तो परपेंडिकुलर हमें यहाँ पे गिवन है एक्स प्लस टेन, हमने एज्यूम कर रखा है इतना का स्क्वायर, बेस आपने ले लिया है एक्स का स्क्वायर और hypotenuse it is given 50 का स्क्वायर। अब ये जो पार्ट है आपका ए प्लस बी के होल स्क्वायर पर इसको सॉल्व कर सकते हो, तो ए स्क्वायर प्लस में बी स्क्वायर प्लस में टू ए बी यानी कि बीस एक्स, और इधर आपका एक्स स्क्वायर का एक्स स्क्वायर है ही, और यहाँ पे पचास का स्क्वायर हो जाएगा आपका पच्चीस सौ, ठीक है इतना। आफ्टर that इसके बाद का देखेंगे हम लोग x square x square two x square, ठीक है, प्लस में ट्वेंटी एक्स, और ये पच्चीस सौ को इधर लाएंगे तो सौ में से घट के ये आपका चौबीस सौ हो जाएगा, ठीक है, इक्वल टू जीरो। टू को कॉमन निकाल लीजिए तो x square plus ten x minus में, ठीक है, बारह सौ यानी ट्वेल्व हंड्रेड। दो को क्या करना है आपको, जीरो के इधर लगा लीजिएगा तो दो खत्म, तो x square plus ten x minus में ट्वेल्व हंड्रेड। अब बस इसको फैक्टर तोड़िए, जो आएगा सबको हो जाएगा आंसर, है ना। तो चलिए इसको फैक्टर तोड़िएगा तो आप बारह सौ को तोड़ना है दो पार्ट में, तो बारह सौ को तोड़ना है दो पार्ट में, तो आप क्या लिख सकते हो इसके लिए, तो x square plus forty x minus में थर्टी एक्स लिख सकते हैं। चालीस में से तीस घटेगा दस आ जाएगा, मिडिल टर्म को मैंने दो भाग में तोड़ दिया, और यहाँ पे आपका बारह सौ का बारह सौ इक्वल टू जीरो। बस इसको सॉल्व करना है आपको, एक्स कॉमन निकाल लीजिए तो एक्स प्लस फोर्टी, यहाँ पे आपको माइनस का थर्टी कॉमन निकाल लेना है, तो अंदर बचेगा x minus minus plus equal to forty. X plus forty को कॉमन निकाल लेते हैं आप अगर यहाँ पे, तो x minus thirty that implies यहाँ पर x plus forty equal to zero, तो x minus thirty equal to zero, तो एक्स इक्वल टू यहाँ पे माइनस का फोर्टी हो जाएगा, ठीक है, और यहाँ पे एक्स इक्वल टू प्लस का थर्टी हो जाएगा। तो ये जो माइनस का फोर्टी आया ये तो होगा आपका इनवैलिड, ये हो जाएगा आपका इनवैलिड और ये हो जाएगा आपका वैलिड, क्योंकि जो डिस्टेंस होता है वो आपका पॉजिटिव होता है ना ही निगेटिव होता है, तो ये आपका इनवैलिड हो जाएगा, ये आपका वैलिड हो गया। अगर x इक्वल टू थर्टी, तो हमने x किसको माना था, देखिए जरा ऊपर हमने x माना था बी सी यानी कि बेस को, तो आप यहाँ पे लिख सकते हैं कि base equal to thirty centimetre हो गया आपका, एंड परपेंडिकुलर जो होगा आपका, परपेंडिकुलर जो होगा आपका ये हो जाएगा कितना, x प्लस टेन है तो thirty plus ten that implies forty centimetre, ठीक है। अब हमें देखिए ये तो हमारा फर्स्ट का आंसर हो गया, the length of the sides, the length of the sides हमारे पास आ चुका है। ये आपका ओवरऑल हमारे पास कितना आ गया है देख लेते हैं इसको, ये आपका थर्टी और ये आपका फोर्टी और ये आपका फिफ्टी गिवन ही है, ट्रिपलेट बन गया ऐसे ही। अब इसका हमें क्या निकालना है, सेकंड क्वेश्चन के लिए इसका एरिया भी फाइंड आउट करना है, ठीक है। तो सेकंड क्वेश्चन हम लोग यहाँ पे कर लेते हैं, ठीक है। Area of triangle ABC, area of triangle ABC क्या होता है, half base multiply with height होता है ना। तो बेस कितना होगा इसका, देखिए जरा, बेस इसका थर्टी और हाइट हो जाएगा फोर्टी। तो लिखिए यहाँ पे हाफ का हाफ, बेस के लिए थर्टी और हाइट के लिए फोर्टी। दो बार में काट दीजिए इसको, पंद्रह से पंद्रह चौका साठ, और ये आपका सेंटीमीटर स्क्वायर हो जाएगा। तो एक ठो आंसर आपका ई आ गया, सेंटीमीटर स्क्वायर। और जो मेजरमेंट यूनिट है तीस, फोर्टी और फिफ्टी तो है ही, ठीक है। आशा करता हूँ आपको समझ में आया होगा। मिलते फिर नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye bye, tata, see you. Channel को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को शेयर कीजिए, लाइक कीजिए, प्यार से कमेंट कीजिए। Thank you.